नमस्कार दोस्तों, मैं rohansharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं 28 सितंबर 2024 के बारे में। 28 सितंबर 2024 का ये दिन आप सभी के लिए क्या कुछ लेकर के आ रहा है, कौन-कौन सी वैदिक Remedies आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी रहेंगी, क्या रहेगा आज का एंजल नंबर और आज का अफर्मेशन, कैसे आप आज के इस दिन को और ज़्यादा बेहतर बना सकते हैं, सारी जानकारी देखने को मिलेगी आपको इस वीडियो में। अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज़ आपसे मिस ना हो जाए। सबसे पहले बात करते हैं आज के दिन में क्या कुछ बहुत ज़्यादा खास है। आप सभी ने कभी-कभी नोटिस किया होगा कि आप बहुत ज़्यादा ज़रूरी काम कर रहे हैं और अचानक से पावर ऑफ हो जाए और कुछ समय के बाद पावर आ जाता है, फिर power off, power on, power off, power on. अगर ये कंटिन्यूअसली हो रहा है तो उस पर्टिकुलर मोमेंट पर आपका बिहेवियर क्या रहेगा, आप क्या बहुत ज़्यादा फोकस्ड हो पाएंगे अपने काम के लिए, क्या आप अच्छे से अपने काम को कर पाएंगे और क्या आप बिना इरिटेट हुए या बिना परेशान हुए अपने आप को रोक पाएंगे, अपने काम पर फोकस कर पाएंगे? ऐसा नहीं हो पाएगा। ये बहुत एक बेसिक ह्यूमन बिहेवियर है जो कि जब हम कोई बहुत ज़्यादा डेडिकेटेडली कोई काम करते हैं और इस तरह की जब सडन प्रॉब्लम हमारे सामने आ जाए तो इस तरह का रिएक्शन कहीं ना कहीं निकल ही जाता है और आपका जो वो रिदम होता है वो ब्रेक हो जाता है, आपका जो फोकस होता है वो कहीं ना कहीं ब्रेक हो जाता है। आज का भी दिन कुछ ऐसा ही है, मतलब कि आज का दिन आपके डेडिकेशन को ब्रेक करने का दिन है, आपके फोकस को खराब करने का दिन है और आपके बिहेवियर को खराब करने का दिन है। इस बात का ध्यान रखिएगा। इसी वजह से आज आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी अपने आप को फोकस रखने के लिए, अपने आप को डेडिकेटेड रखने के लिए, अपने आप को सही दिशा में प्रेरित करने के लिए। आज के दिन में धैर्य धारण करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आज अगर आपने गुस्सा किया, अग्रेशन में आपने कोई गलत शब्द का इस्तेमाल किया या इरिटेट हुए या अपने ही काम को खराब करने की कोशिश करी, तो मुझे लगता है कि आज आपके काम ज़्यादा खराब हो जाएंगे। इस तरह की योग बनते हैं। कोशिश यही करें कि जल्दबाजी किसी चीज़ की ना करें, जितना हो सके आराम से पेशेंस रख करके काम करें और आराम आराम से अपने हर काम को आगे रखने की कोशिश करें तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। किसी भी काम में की गई जल्दबाजी आपको ज़्यादा परेशान कर सकती है, इस बात का विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा। तो मेक श्योर कि कोई भी जल्दबाजी आप ना करें और जितना आराम आराम से काम करेंगे उतना ही आप सभी को अच्छे परिणाम ज़रूर देखने को मिलेंगे।
आज के दिन में अगर आपका जन्मदिन है, आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई भी विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। आने वाला साल आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण साल रहेगा। आने वाले साल में आप सभी को हर एक चीज़ को दो बार चेक करके करने की ज़रूरत है, हर चीज़ को प्लान करके करने की ज़रूरत है। किसी भी चीज़ में अपने आप को गलत तरीके से इन्वॉल्व ना करें और सही रास्ते पर चलने का प्रयास करें तो आपके लिए ये साल अच्छा रहेगा। नहीं तो आप अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारेंगे और अपने एक अच्छे खासे साल को और ज़्यादा कठिन बनाते हुए नजर आएंगे। इस बात का विशेष विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा। तो जितना पॉजिटिव तरीके से और जितना अच्छे तरीके से आप आगे बढ़ेंगे उतना ही अच्छे परिणाम आपको देखने को ज़रूर मिल जाएंगे। अब बात करते हैं यहाँ पर आज के दिन में कौन सी राशि, नंबर और अल्फ़ाबेट के लिए दिन बहुत ज़्यादा अच्छा है। राशियों में यहाँ पर बात करें तो आज के दिन में सिंह राशि, वृश्चिक राशि, मकर राशि और कुंभ राशि के लिए समय काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखाई देता है। नंबर्स में बात करें तो नंबर तीन, नंबर चार, नंबर सात और नंबर आठ के लिए समय काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखाई देता है। आज के दिन में अल्फ़ाबेट्स में देखा जाए तो अल्फ़ाबेट्स में ए, सी, डी, ई, जी और वाई आप सभी के लिए आज का दिन काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव दिखाई देता है। अब बात करते हैं यहाँ पर आज के दिन में कौन सा एंजल नंबर आपके लिए बहुत ज़्यादा खास रहेगा। आज के दिन में जो नंबर आपको इस्तेमाल करना है जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव रहेगा, three three eight six two, three three eight six two, ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव नंबर है, बहुत ही ज़्यादा एनर्जेटिक नंबर है और आज इस नंबर का इस्तेमाल करने से आप सभी थोड़ा सा शांति महसूस करेंगे, थोड़ा सा पॉजिटिविटी महसूस करेंगे और अपने आप को हर तरह की नेगेटिविटी से बचाने का हर संभव प्रयास करते हुए नजर आएंगे। अब बात करते हैं यहाँ पर आज के दिन में कौन सा अफर्मेशन आपको आज बोलना है जो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। बहुत सिंपल अफर्मेशन आज आपको बोलना है, I am completely relaxed. ये आपको बोलना है, मैं पूर्णतया पूरी तरह से रिलैक्स हूं, किसी भी तरह की कोई परेशानी नहीं है, कोई टेंशन नहीं, कोई तनाव नहीं है। I am completely relaxed, nothing negative around me और एवरीथिंग पॉजिटिव अराउंड मी, ये भी आप बोल सकते हैं। इससे आपका ऑरा बैलेंस होगा, आपके आसपास पॉजिटिविटी रहेगी और आप सभी किसी भी तरह के नेगेटिव एनवायरनमेंट में अपने आप को रखने से बचेंगे। अब बात करते हैं यहाँ पर आज के दिन में कौन-कौन सी वैदिक रेमेडीज आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छी रहेंगी और क्या कुछ चीज़ें हैं जहां पर आपको आज फोकस करना है। आज अपने से बड़ों के साथ रिश्ता मेंटेन करने की ज़रूरत है। अपने पिताजी से आशीर्वाद लेने की ज़रूरत है। पिताजी से जितनी हो सके अच्छी ब्लेसिंग्स लें, अच्छे कामों में अपने आप को इन्वॉल्व करें और उनके साथ बैठ करके थोड़ा सा आप आज कोई डिस्कशन करना चाहते हैं, कोई विचार विमर्श करना चाहते हैं तो ज़रूर कर सकते हैं। इसके अलावा आज के दिन में आप सभी किसी भी ज़रूरी काम को लेकर के परेशान हैं, किसी सलाह मशवरा को लेना चाहते हैं तो वो भी आज ली जा सकती है, इस बात का ध्यान रखिएगा। रिस्क में आकर के, जल्दबाजी में आकर के कोई भी कार्य ना करें। किसी की सलाह से कोई काम करना आपके लिए काफ़ी अच्छे परिणाम लेकर के ज़रूर आएगा।
उपाय के तौर पे आपको दो चीजें जरूर करनी है। आज सूर्यदेव के दर्शन जरूर करिए, ओम सूर्याय नमः इस मंत्र का जाप जरूर करिए और सूर्यदेव को अगर जल चढ़ा सकते हैं तो ये भी जरूर चढ़ाइए। इसी के साथ साथ आज के दिन में कुमकुम और लाल चंदन अगर मिल जाता है तो दोनों को मिला करके टीका बना करके अपने माथे पे लगा दीजिएगा। अगर लाल चंदन ना भी मिले तो पीला चंदन और कुमकुम को मिला करके टीका बना करके अपने माथे पर लगा दीजिएगा, ये भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आज खाने में तीखा थोड़ा सा कम करिएगा, अपने आप को थोड़ा सा स्पाइसेस से बचाइएगा। बहुत ज़्यादा तीखा खाना आज आपको बड़ा नुकसान दे सकता है। कलर कॉम्बिनेशंस की यहाँ पर बात करें तो आज के दिन में आप सभी को जो कलर यूज़ करने हैं वो लाइट कलर आप यूज़ करें। व्हाइट और लाइट ब्लू का कॉम्बिनेशन आज आप यूज़ कर सकते हैं, ये भी आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। एक समय जो कि आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा पूरे दिन में, गोल्डन विश टाइम जिसे हम कहते हैं, ये आपका रहेगा दोपहर चार बजकर तीस मिनट से लेकर के पाँच बजकर तीस मिनट का समय, जो कि आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रहता हुआ नजर आएगा। इसी के साथ साथ आज के दिन में दो चीज़ें और ध्यान रखिएगा। अपने घर में जूते चप्पल कहीं पर भी, चाहे वो घर के अंदर हो चाहे वो घर के बाहर हो, बिखरे हुए ना हो। बहुत ज़्यादा आप अपने घर में कचरा बिखेर के ना रखें या किसी तरह की गंदगी को घर के अंदर में ना रखें, इस बात का ध्यान रखिएगा। और ख़ासकर कोशिश ये करिएगा कि आज आपके घर में गेस्ट आते हैं तो उन गेस्ट को आपके घर में बिखरे हुए जूते या आपका डस्टबिन बिखरा हुआ हो, बहुत ज़्यादा स्मेल करता हुआ ना दिखे, और आपका झाड़ू जिससे आप साफ सफाई करते हैं वो भी आज आपका किसी को ना दिखे, इस बात का विशेष विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा। ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं, आप इन्हें अगर ध्यान रखेंगे तो डेफिनेटली आपका समय अच्छा जाएगा और किसी भी तरह की नकारात्मकता आपके घर में प्रवेश नहीं करेगी। उम्मीद करता हूं कि आप सभी के लिए आज का दिन शानदार रहेगा और आप सभी बहुत आराम से अपने इस दिन को और अच्छा करने का प्रयास जरूर कर पाएंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। कुछ भी पूछना चाहते हैं, कुछ भी जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।